प्रदेश की भारतिय जंता पार्टी की सरकार ने अपने तीसरे कारेकाल का अंतिम बजट पेस किया। सत्ता पक्ष ने इसे सब की खुशाली तो बिपक्ष ने दिखादे का बजट कहकर खारिच किया। मद्ध प्रदेश के वित्य मंत्री ने कल बजट पेस करते हुए किशान गरीब का खास ख्याल रखते हुए और इनके लिए तमाम तरह की घोशनाएं की हैं। प्रदेश के बजट पर रिवा दर्शन ने आपको कल भी एक खबर दिखाई थी। उसी से जुड़ी हुई कुछ बातों को लेकर एक नजर फिर से डालते हैं। जहां पर एक और भातिय रंता पार्टी के संभागिय प्रवक्ता योगिन शुपला इसे आज तक का सर्वश्रेष्ट बजट बता रहे हैं। तो दूसरी और किशान नेता शुब्रमणी इसे सीरे से खारिश कर रहे हैं। आईए देखते हैं रिवा दर्शन से खास बातचीत में दोनों क्या कह रहे हैं। मदप्रदेश सरकार द्वारा प्रस्तुत किया गया आम बजट, सर्व कल्यानकारी, सर्व हितेसी और आम जनता, गरीब, किसान, मजदूर का भला करने वाला बजट है। सिक्षित युवाओं को कौंसल बिकिशित करके और साथ लाख पचास जार युवाओं को रोजगार देने वाला बजट है। सबसे जादा इस बजट में स्वास सेवाओं को फोकस किया गया है। ग्रामी नंचल में हास्पिटल खोनने ले के लिए तीन करोर रुपे तक का अंदान एतिहासिक कदम है। की भूर-भूर प्रसंसा करता हूं आने वाले दिनों में यह बजट मत्रदेश की विकास का मील का पथर साबित होगा। बहुत ही अच्छा बजट है। भावांतार योजणा पूरी तरह से फेल हुई है। अभी चार साल तक के आप बज़ट देखिए, किसानों पर नहीं तने फोकस नहीं किया जाता, लेकिन ये बज़ट पूरता है, चुनाओं भी बज़ट है, चुनाओं के लिए दिखावे के लिए बज़ट है, और गाओं का कुछ भी विकास, किसान का कुछ भी विकास नहीं ह मैं आपकी बात से पूरी तरह से सहमत हूँ इसका दोस कांग्रेस पाइटी को है आप भी जानते हूं मैं भी जानता हूं पूरी जनता जानती है कि एक चात्र को डांक्टर बनने में दस वर्स लगता है हमारी सरकार आते ही मद्ध प्रदेश में नौ मेडिकल कालेज खोले गए और साथ मेडिकल कालेज इस वर्स प्रथम यह से प्रारम हो रहे हैं वह यह तिहासी कदम जो कांग्रेस साथ वर्सों तक नहीं की वह हमने अल्प समय में किया और आपको पता है कांग्रेस के जमाने में 350 सीटे थी पूरे मद्ध प्रदेश में अबी बीएस की आज हमने उसे बढ़ा कर साथ हजार किया और 21000 करने का लक्ष है हम डाक्टर तयार करने में लगे हुए हैं जल्द ही इस प्रदेश को गुनातमक बिद्ध होगी स से सुब्धायूक तहा स्पीटल हमको गाउगाउं में मिलेगी स्वास्तु विधाय नगर्ण है आप देख सकते हैं एक विधान सभा में एक विधायक होना चाहिए तो हमारे देश में आजादी के सतर साल वाद इतने वजड़ बनते रहें क्यों न कि एक विधान सभा में अच्छी अस्पताल होनी चाहिए जो कि पूरी तरह से स्वास्तों विधायों से लहसो हमारे यहां देख रहे हैं आप यहां संजय गांदी अस्पताल रिवा में हैं उसकी हालात क्या हैं यहां आम लोगों के लिए एम दूत और भयाईपियों के वाई दूत आते रहते हैं आम आदमी हमें तो यह लगता है अधिक से अधिक मोते आभाव समय में दवायों के आभाव के कारण होती हैं गाउं में प्राइवेट सेक्टर के लोग अब अस्पताल खोलेंगे सरकार क्या कर रही हैं सरकार अगर एक विधान सभा में एक विधायक दे सकती है तो सरकार को बजट में प्राफधान करना चाहिए कि हर विधान सभा में अच्छे कॉलेज, अच्छी स्कूल और अच्छे अस्पताल होंगे इन दोनों यानि भाजपा, प्रवक्ता और किशान नेता की बात सुनकर कॉंग्रेसी कहां चुप रहने वाले थे बजट के दिन दोनों विधान सभा अपनी जोली में डालने वालों की बात सुनना जरूरी है तो चलिए डालते हैं कॉंग्रेश नेता विनोज सर्मा के पास जैन्त मलिया जी ने निशित तोर पे अपनी सोच के अनुसार जो उनकी सोच है सर्वस्टेश्ट बजट अपने तरफ से पेस करने की कोशिस किये होगे दुख इस बात का है कि जैन्त मलिया जी लगातार बजट पे बजट दे रहे हैं और पूरे मध्व देश भारत देश का वो राज्य बना पिछले साल कि तीन वार इनको अनपूरक बजट भी पेस करना पड़ा कागज का बजट है कागज के टुकड़ों में बजट बनाया गया इस बजट में मैं बिलकुल एक युवा होने के नाते एक ऐसी बात करूँगा कि युवाओं के लिए इनके पास कुछ भी नहीं है किसान के लिए एक ऐसे समय पे जब पूरे भारत बस में सरवाधिक म्रित्तु सरवाधिक आत्मात्या किसानों की मध्द बजट का व important किसानों के लिए इस एन पे कुछ भी दिखाए नहीं दे रहा महिलाओं के लिए कुछ भी नहीं है ऐसा लग रहा था कि मद्ध प्रदेश के चुनावी वर्स का वजट है निश्यत तौर पे ये मलईया जी ने भी कहा कि चुनावी वर्स का वजट है पिट्टोल और डिजल में सरवाधिक बैट लगाने वाला प्रदेश हमारा मद्ध प्रदेश मना यहीं चुकि हम लोग उत्तर प्रदेश बाडर से लगे हैं आठ रुपे सस्ता डिजल है तो क्या यहां नहीं हो सकता था ऐसा लग रहा था कि हमारे जो उद्ध्योग मंत्री हैं रीवा के विधायक मी है ये कहीं न कहीं माननी मुख्ध मंत्री जी के बहुत करीब हैं इसलिए मैं ऐसा मानता हूँ कि अब तक केवल और केवल इनका बजट हवा हवाई बजट रहा खाना पूर्ती वाला बजट रहा कागजों में लिपा लपेटी वाला बजट रहा